हेलो गाइज, वेलकम टू केप्टन एगरो गाइज, यहां पर एक वर्ड लिखा है मैंने पटवारी और जो पटवारी के वेकेंसी निकलिए इस बार करीबन करीबन 42 पद है अच्छा मौका है, गॉल्डन चांस है आप सभी लोगों के लिए जिन्होंने फोर्म डाला है जिन्होंने फोर्म अब तक नहीं डाला, फोर्म जरूर डाल ले तो यहां पर मैं आपको कुछ बताना चाहूंगा इसमें 30 जो क्योशन्स है आपके 30 क्योशन्स वो राजस्थान जीके के आने वाले हैं थे हम डेली के डेली बात करेंगे उससे आप लोगों भी प्रेक्टिस हो जाएगी और आपके जो एक तरीकि से तेयारी है वो आपके स्ट्रोंग हो जाएगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो लेक्च्टर में हम बात करेंगे जो राजस्थान में नदिया है उनके किनारे पर कौन-कौन से सहर है और कौन-कौन से इस्तान है तो हेडिंग डालेंगे राजस्थान नदियों के किनारे बसे सहर नदियों के किनारे बसे नगर या इस्तान तो यहाँ पर में सारे के सारे जो नगर हैं करीबन करीबन 14-15 नदिया हैं और जो नगर हैं वो सारे के सारे में आपको यहाँ पर ट्रिक से याद करवा दूँगा आप ट्रिक याद कर लेना आपको सारा बिल्कुल easy way में याद हो जागा तो सबसे पर ले हम जानते हैं यहाँ पर जो हमारे पास most important river है जो नदी है वो है यहाँ पर चम्बल चम्बल से अधिकतर question पूछी जाते हैं चम्बल के डाको आपने सुनाओगा ठीके तो चम्बल नदी के किनारे पर कौन-कौन से सहर बसे हुए है इसकी एक trick है इसकी trick क्या है चम्बल के भैसे कोड़ा में अब इस trick से कैसे याद रखोगे देखो चम्बल तो एक क्या है नदी का नाम है किसका नाम है नदी का नाम है यह वाला भी किसका नाम है नदी का नाम है केसे मतलब है केसो राइपाटन केसो राइपाटन ठीक है केसो राइपाटन और भैसे भैसे से मतलब है भैस रोडगड भैस रोडगड और कोटा अपने नाम में एक बहुत बड़ा नाम है educational city कोटा तो तीन सहर बसे हुए है तैया हमारे पास यहां पर बनास बनास के किनारे पर भी तीन चार सहर और आपको मैं को में TRICKस बदा दूँगा ठीक breaking up बात करते हैं बनास लियäre इसके किना κάνipper सहर बते हुए एक आथद दौरा है लाट दौरा है टॉप है नाथद दौरा टौक सवाई मादोप sitten सवाय मादोपुर और विसलपुर अब देखो इसकी ट्रीक क्या है बनास के नात टॉक में अब देखो कैसे याद रखेंगे वैसे अगर वर्ड को देखो गया आप बनास को तो इसके अंदर तीन सहरों के नाम चुपी हो गया है बसे आप याद रख सकते हो बिसलपूर क्या याद रख सकते हो बिसलपूर और नास से याद रख सकते हो नाथ द्वारा और ससे याद रख सकते हो सवाई मादोपूर बचागोन टॉक तो यहाँ पर मैंने ट्रिक क्या लगाई यह बनास के नाथ टॉक में ठीके नाथ से नाथ द्वारा है टौक है सवाई मादूपूर है बिसल पूर है आई होप आपको समझ में आगया हुआ चलिए आगे बढ़ते ही अगली नदी आती है हमारे पास यहां पर घंगर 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 मौस्ट इंपोर्टेंट रीवर है यह भी घंगर जो घंगर नदी है इसके किन अनूप गड़ अनूप गड़ अब देखो कैसे याद रखोगे इन तीनों के पीछे गड़ गड़ आ रहा है क्या आ रहा है गड़ गड़ तो आप नॉर्मल याद रखना हनुमान गड़ सुरत गड़ और अनूप गड़ गगड नदी के किनारे पर जहां पर गगड़ नदी आती है, खारी, फोर्थ नमबर पे, खारी नदी, आप इनको नोट करते वही जरू चले, और वीडियो को लाइक, सेर, कमेंट करते वही जरू चले, ठीके, खारी आग विजे नगर में, इसकी जो ट्रिक है, ट्रिक, ट्रिक क्या है, खारी, खारी, आग, विजे नगर मे विजे नगर में अब देखो खारी किसका नाम हूग गया नदी का नाम मुगया और जो आग है आग अग का मतलब है यहाँपे अका मतलब है आसिंद और यहाँ ग zer workforce है और यहाँ ग यहाँ ग है ग का मतलब है यहाँपे गुलाब पुरा गुलाब पुरा और विजे नगर और टोमेटिक नाम है ठीक है विजे नगर तो तीन सहर है जो खारी नदी के किनारे पर बसे हुए हैं कैसे याद रखोगे खारी आग विजे नगर में खारी आग कहां पर है विजे नगर में तो खारी नदी है और आग का मतलब आसिं सिंधि देखो बच्चो अगर आपको जिन नदियों के किनारे पर जो सहर बसे होएं उनके नाम याद यादे तो आप कमेंट जरू करें कमेंट में क्या होता है अगर दूसरा दोनों नाम याद रखना जाल रहाँ जाल रहार जाजा काली सीन जाजा ठीक है आप ट्रिक्स से याद करने के कोई जरूपत निए 이제 नौर्मल याद हो जाल रहा जाल ह की जाल जाल ठीक है जवाई का सिसू, जालोर में, अब इस ट्रिक से कैसे नाम याद करेंगे हम, जवाई का मतलब तो यहां पर क्या है, नदी है, और जो यहां पर मैंने सी लिखा है, इस एक सी का मतलब है सिउ गंजी, क्या है, सिउ गंजी, सिउ गंज है, और दूसरी जो सू है, इसका मतलब है स सुमेरपुर क्या है सुमेर सुमेरपुर और जालोर एक अलग से नाम है जालोर तो जो जवाई नदी है इसके किनारे पर तीन सहर है एक तो जालोर है दूसरा सुमेरपुर है तीसरा सिवगंज है तो याद रखना मतलब जवाई को के से याद रखोगे जवाई का सिसु जालो में ठीके जवाई का सिसु जालोर में तीन जगह पर हैं सिवगंज सुमेरपूर और जालोर चली आगे बढ़ते हैं अगली नदी आती है हमारे पास यहां पर लूनी अब जो नदिया हैं उनके किनारे पर उनली एक-एक सहर है ठीक है एक-एक नगर है एक-एक इस्तान है तो आपको याद करना पड़ेगा जो मॉस्स इंपोर्टेंट थी वह मैंने आपको यहां पर बता दी अगली नदी हमारे पास यहां पर लूनी और लूनी नदी के किनारे पर जो सहर है वह है बालोत्रा बालोत्रा तो आप याद रखे लूनी नदी बालोत्रा आगे बात करते ह जोजडी जोजडी और जोजडी के किनारे पर जो इस्तान है वो है पिपाड पिपाड क्या नाम है पिपाड है अगली नदी आती है सूकडी सूकडी और सूकडी के किनारे पर जो इस्तान है जो नगर है वो है सोजड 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 और आगे आती है हमारे पास यहां पर बोडी अब बोडी नदी का नाम है ठीक है ट्रीकिस की क्या है बोडी बोडी पाली में बोडी पाली में तो जो बोडी है वो कहा है कि है पाली की ह तो कहने का मतलब है जो पाली बसा हुआ है किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है बोडी नदी के किनारे पर बसा हुआ है चलिए आगे बढ़ते हैं अगली आती है बेड़त क्या है नदी का नाम है इधर जो भी लिख़णा हों में हों क्या है नदियों के नाम है बेड़त अब जो ये बेडच है इसके नाम में छुपा हुआ है कि इसके किनारे पर कौन सा सहर है बेडच के पीछे च है इसका मतलब है चितोडगड क्या है चितोडगड तो यहाँ पर जो बेडच नदी है इसके किनारे पर चितोडगड सहर बसा हुआ है चलिए आगे बढ़ते हैं अगली नदी आती है खोठारी और खोठारी के किनारे पर है भीलवाडा भीलवाडा जो बसा हुआ है खोठारी नदी के किनारे पर बसा हुआ है अगली नदी आती है पस्चिम बनास और जो पस्चिम बनास जो रीवर है इसके किनारे पर है आबू प्रोड चलिए आगे बढ़ता हैं अगली नदि किनारे पर बयाना है और अगली नदी है हमारे पास यहां पर मगाई कौनसी नदी है मगाई और इसके किनारे पर है रानकपुर तो बच्चो तो दोस्तों यही कुछ नदिया थी जो most important है जिनके किनारे पर जो सहर बसे हुए हैं जो नगर हैं जो इस्तान है वो मैंने आपको यहां पर बता दिये तो गाईज अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें कमेंट करें और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और पास में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करें ताकि आने वाले सबी वीडिय जो उसको नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम मिलते रहे हैं मिलते हम नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जय जवान जय किशान जय है झाल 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 झाल